माँ बेबी हेल्प सेंटर चैनल को सब्सक्राइब करें, लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। Welcome to my channel. Hello ladies, welcome back to my channel Maa baby help centre. आप सबका स्वागत है मेरे चैनल माँ बेबी हेल्प सेंटर में। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रेगनेंसी लेडीज़ के ऊपर। प्रेगनेंसी में कौन से खाने को अवॉइड करना चाहिए, किन खानों से हमें दूरी बना के रखना चाहिए। तो जो प्रेगनेंसी की पहली तिमाही है, जिसे हम फ़र्स्ट trimester भी कहते हैं, उसमें गर्भपात होने का खतरा बहुत ज़्यादा रहता है। इसलिए इन महीनों में लेडीज़ को सबसे ज़्यादा सतर्क रहने की ज़रूरत होती है। कंसीव करने के बाद अगर आप कुछ विशेष फूड्स खाती हैं तो इससे मिसकैरेज के भी चांसेस हो सकते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे फूड्स के बारे में बताएँगे जिन्हें प्रेगनेंसी के शुरुआती दिनों में बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए, वरना आपका बेबी आपके पेट में ही मर सकता है या फिर मिसकैरेज होने के चांसेस बढ़ सकते हैं। तो मिसकैरेज का सबसे पहला कारण है एलोवेरा का जूस। तो बालों और स्किन के लिए एलोवेरा बहुत अच्छा होता है। यहाँ तक कि एलोवेरा जूस पीने से कई बीमारियों से बचा जा सकता है। लेकिन आपको बता दें कि प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए एलोवेरा जूस एक जहर की तरह हो सकता है। गर्भावस्था में एलोवेरा जूस लेने से पेल्विक हिस्से से ब्लीडिंग हो सकती है, इसलिए बेहतर होगा कि आप प्रेगनेंसी की पहली तिमाही में एलोवेरा जूस का सेवन ना करें। आप पाँच महीने तक एलोवेरा जूस से थोड़ा दूरी बना के रखें। अगर आपको पीना है तो अपने डॉक्टर की सलाह लें, उसके बाद ही एलोवेरा जूस को पिएं। नंबर दूसरा है पपीता। गर्भपात का कारण बनने वाली चीज़ों में पपीते का नाम सबसे ऊपर आता है। हरा और अधपका पपीता एंजाइम से युक्त होता है, जिससे गर्भाशय में संकुचन पैदा हो सकता है और गर्भपात हो सकता है। इसलिए कंसीव करने के बाद जो तीन महीने होते हैं, शुरुआती तीन महीने, उसमें हरा पपीता नहीं खाना चाहिए। और एक स्टडी में ये भी बताया गया है कि हरा या अधपका पपीता मायरिड एंजाइम और पस से युक्त होता है। इससे गर्भाशय में ऐंठन पैदा हो सकती है, जो गर्भपात करवा सकती है। इसीलिए आप अपने तीसरी तिमाही तक या फिर सेकेंड trimester तक पपीता से दूरी बनाकर रखें या फिर अपने डॉक्टर की सलाह लें। नंबर तीसरा है कच्चे अंडे। गर्भावस्था के शुरुआती महीनों में कच्चा अंडा या फिर इससे बनी चीज़ों को भी खाने से बचना चाहिए, इससे फूड पॉइजनिंग हो सकती है। आप मेयोनीज़ भी ना खाएं। अंडे का जो सफ़ेद और पीला हिस्सा पकाने के बाद प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए सुरक्षित होता है। आपको अधपका अंडा खाने से बचना है।
नंबर चौथा है अनानास। अनानास बहुत स्वादिष्ट और पोषक तत्वों से युक्त फल है, लेकिन गर्भावस्था के शुरुआती महीनों में ये फ़ायदे की जगह आपको नुकसान पहुंचा सकता है। यदि कोई महिला प्रेगनेंसी के पहले तीन महीनों में अनानास खाती या इसका जूस पीती है तो उसका बेबी पेट में ही मर सकता है या फिर उसका मिसकैरेज भी हो सकता है। अनानास में ब्रोमेलिन होता है, जिससे पेट में संकुचन पैदा होकर मिसकैरेज हो सकता है। नंबर फाइव है सहजन। विटामिनों, आयरन और पोटेशियम से भरपूर सहजन बहुत पौष्टिक होती है, लेकिन इसमें अल्फा सीटोस्टेरोल भी होता है, जो आपके गर्भस्थ शिशु की जान ले सकता है। इस एस्ट्रोजन जैसे यौगिक की वजह से मिसकैरेज के चांसेस बढ़ जाते हैं। नंबर सिक्स है तिल के बीज। गर्भवती महिलाओं को नौ महीनों में तिल के बीज ज़्यादा नहीं खाने चाहिए। इसे शहद में मिलाकर खाने से गर्भपात होने का डर रहता है। आप गर्भावस्था की तीसरी तिमाही में काले तिल के बीज खा सकती हैं, क्योंकि ये नॉर्मल डिलीवरी में हेल्प करते हैं, लेकिन इसी वजह से गर्भावस्था के शुरुआती महीनों में इनका सेवन करना हानिकारक होता है। थर्ड trimester में इसे खा सकती हैं। थर्ड trimester का मतलब है छः से लेकर नौ महीने के बीच में आप खा सकती हैं, लेकिन शुरुआती गर्भावस्था में आपको बिल्कुल भी नहीं खाना है। गर्भावस्था के शुरुआती तीन महीने बहुत नाजुक होते हैं और अगर ये ठीक तरह से निकल जाए तो मिसकैरेज का खतरा बहुत कम रह जाता है। इसलिए इन महीनों में कुछ भी ऐसा ना करें जिससे आपके बेबी को नुकसान पहुंच सकता है। तो इन सभी छह चीज़ों को आपको दूरी बना के रखना है और अपना बहुत ख्याल रखना है। जो भी मैंने अभी आपको बताया उसको ख्याल में रखते हुए ही अपने खाने को, अपने फूड्स को खाएं और अपने बेबी की और अपना बहुत बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा भी पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड ज़्यादा से ज़्यादा मदर्स तक इस वीडियो को पहुंचाइएगा ताकि उनकी भी थोड़ी सी हेल्प हो सके। तो देन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना बहुत ख्याल रखिए, सेफ रहिए, मास्क लगाइए और अपने हाथों को धोते रहिए। Thank you for watching this video.